Periods के Blood Color से जानिए कितनी Healthy हैं आप नमबर एक, काले रंग का Blood Flow खत्रे का संकेत है हो सकता है कि आपके गर्भाशे में संक्रमन हो या फिर ये गर्भपात का भी सूचक हो सकता है अगर आपको periods के सभी दिनों में काले रंग का blood flow हो रहा हो तो बिना देर की ये डॉक्टर से संपर्प करें नमर दो लाल रंग के flow का मतलब है कि ये खून नया बना और बहुत जल्दी ही उसका flow हो गया ये खून काफी हलका होता है लेकिन दिन के समय जब flow तेज होता है तभी लाल रंग का स्त्राव होता है नमर तीन अगर आपको हलके लाल रंग का flow हो रहा है तो इसका मतलब है कि आप स्वस्थ हैं आम तोर पर period के दूसरे दिन ऐसा flow होता है विशेशग्यों की माने तो लंबी period cycle वालों में ही ऐसा flow होता है जो बाद में कुछ गाढ़ा हो जाता है नमर चार अगर आपके period blood का रंग गाढ़ा भूरा है तो इसका मतलब है कि flow हो रहा खून पुराना है ये खून लंबे समय तक गर्भाशय में संग्रहित रहा होगा और फिर flow हुआ आम तोर पर गाढ़े भूरे रंग के blood का flow सुबह के समय ही होता है नमर पांच जब खून गर्भाशय के उप्री हिस्से के तरल के साथ मिलकर flow होता है तो इसका रंग नारंगी होता है पर इसे हलके में लेना सही नहीं होगा यह किसी संक्रमन का संकेत हो सकता है दोस्तों ये छोटा सा ग्यान मैं चाहती हूँ कि आप हर उस लड़की दोस्त बहन और कोई भी जिसे आप जानते हो उन्हें शेर जरूर करें क्योंकि ये सब उन्हें जानना बहुत जरूरी है धन्यवाद पोस्ट लाइक करना ना भूले उन्हेंट जप जाएक कर दोस्तों जाना भाद करें जा हूँ आप जाना भी जाएक